हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, 25 फरवरी 2021 को एक सफल ट्विटर अभियान के बाद में और जो कि AIDYO और जो मध्य प्रदेश के बेरोजगार युवा हैं उनके संयुक्त तत्वाधान में कई सारे आंदोलन किए गए, कई सारे कार्यक्रम किए गए, कई जिलों में मुख्यमंत्री के नाम से कलेक्टर को ज्ञापन दिए गए बेरोजगारी के विरुद्ध, है ना, व्यापम के घोटाले के विरुद्ध इत्यादि इत्यादि। अब दोस्तों, AIDYO ने सभी को एक मंच पर लाने के लिए जो भी शिक्षित हैं, बेरोजगार हैं और आगे आने वाले कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और चाहते हैं कि सब कुछ ईमानदारी से हो, तो एक हस्ताक्षर अभियान उनके द्वारा चलाया जा रहा है। तो दोस्तों, वो पिक्स के माध्यम से ये आप देख सकते हैं कि हस्ताक्षर अभियान दिख रहा है आपको ये साइन करते हुए। और दोस्तों, एक और इसमें बात है कि जो व्यापम का घोटाला हुआ था तो उसकी निष्पक्ष जांच करने की मांग की है, साथ ही कहा है कि दोषियों पर भी कार्रवाई की जाए। और इसके संबंध में जो एक न्यूज़ है डिटेल में, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि किस तरीके से उन्होंने ज्ञापन दिया है और क्या-क्या उसमें मांगे रखी हैं। उसके बाद में दोस्तों, अब आंदोलन की एक झलकी मैं बताऊंगा, क्योंकि अनवरत इनका प्रयास जारी है जिससे कि बेरोजगारी आगे ना फैले और जो शिक्षा विभाग ही नहीं बल्कि अन्य विभागों में भी भर्तियां निकलें और बड़ी संख्या में जो स्टूडेंट्स तैयारी कर रहे हैं उनको किसी भी प्रकार की आगे समस्या का सामना न करना पड़े। तो आइए दोस्तों, थोड़ी सी डिटेल में इसकी जानकारी ले लें। देखिए दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं कि भर्ती घोटालों की निष्पक्ष जांच कर सरकारी विभागों में रिक्त पड़े पदों पर भर्ती की जाए। ठीक है, ये पहले भी जो है विरोध प्रदर्शित कर चुके हैं 5 फरवरी को और ये न्यूज उसके बाद की है दोस्तों। तो ये गुना के हैं, ये समिति जो दिख रही है आपको, संघ दिख रहा है, तो युवा संगठन all India democratic youth organisation की मध्य राज्य कमेटी आह्वान पर आज 25 फरवरी को प्रदेशव्यापी विरोध दिवस मनाया गया। ठीक है, जो गुना की इकाई है ये, उसके प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री के नाम जिला कलेक्टर के में ज्ञापन दिया। तो दोस्तों आइए मैं खास खास बात इसमें बता देता हूं कि जो एग्रीकल्चर में आरएईओ के पदों पर फर्जीवाड़ा हुआ उसकी निष्पक्ष जांच करने की बात की है इन्होंने। उसके बाद में शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग 1 और 2 की नियुक्ति नहीं हुई है तो उसमें जल्द से वेरिफिकेशन स्टार्ट कर उनकी नियुक्ति करने की मांग की है। उसके बाद में जो एएनएम के पद थे जो आ, उनको प्रमोशन नहीं दिया है तो उनके प्रमोशन करने की बात भी की है। और उसके बाद में दोस्तों एक संयुक्त जो है हस्ताक्षर अभियान इनके द्वारा चलाया गया और उस अभियान में जो है सब एक मंच पर आ जाएं, आपस में जुड़ जाएं, सभी युवा जो है बेरोजगार हैं, तो इस प्रकार से इन्होंने एक ज्ञापन दिया है मुख्यमंत्री के नाम पर कलेक्टर को। तो दोस्तों ये एक न्यूज है छोटी सी।
आइए दोस्तों, एक छोटा सा वीडियो है जिसमें कि शिक्षक भर्ती परीक्षा वर्ग एक, दो और वर्ग तीन की आगे आने वाली पोस्ट के संबंध में जो गुना इकाई के AIDYO संगठन है उनके कार्यकर्ताओं ने कुछ बातचीत की है, तो वो वीडियो भी आप देखें।
आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश की सरकार की जो नीति है रोज़गार को लेकर, एकदम जिस तरह से 4 सितंबर को यहाँ एक बहुत बड़ी भोपाल में रैली की गई थी और हज़ारों हज़ार स्टूडेंट्स पर लाठीचार्ज किया गया था, एफआईआर दर्ज की गई थी। और बाद में इस रैली का परिणाम हुआ था कि बड़ी संख्या में सरकार ने कोरी घोषणाएँ की थी। आ, पुलिस की भर्ती पिछले तीन वर्ष से मध्य प्रदेश में नहीं आई थी, लेकिन आनन फानन में कुछ वैकेंसी की बात सरकार ने की। वर्ग तीन की परीक्षा अभी तक शिक्षकों की आयोजित नहीं की गई थी, उसका भी एक कैलेंडर जारी किया गया था, लेकिन जैसे चुनाव ख़त्म हो गए सरकार ने आ, उसको आनन फानन में अभी तक भी अपन देख रहे हैं कि वर्ग एक वर्ग दो की कोई भी परीक्षा में जो चयनित अभ्यर्थी थी उनकी नियुक्ति को लेकर सरकार डेढ़ साल हो गए हैं, अभी तक कुछ अता पता नहीं है। पहली मांग है कि अभी व्यापम का घोटाला जो पहले हुआ था, आप जानते हैं उसमें सैकड़ों से ज़्यादा लोगों की जानें गई थी और इतना बड़ा घोटाला हुआ था, उसको तो हमारी मध्य प्रदेश सरकार दबा गई थी। अभी एग्रीकल्चर के एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स का जो परीक्षा हुई थी 2008 में आरईओ पदों पर 850 पदों पर बाईस हज़ार स्टूडेंट्स उसमें बैठे थे। अभी उसमें पता चल रहा है कि उसमें पेपर लीक हुआ है और ऐसे कई सारे छात्रों का नाम आया है जिन्होंने पैसे लेकर व्यापम से साठगांठ करके उसमें नंबर 17 के 17 नंबर आए और एकदम उसका एक संगठन भी है, कृषि संगठन, उन्होंने इसका खुलासा भी किया है। और आज पूरे मध्य प्रदेश में हम लोग मांग भी कर रहे हैं डीवाईओ की ओर से कि ये जो व्यापम घोटाला टू है इसकी निष्पक्ष जांच किया जाए और कितनी ही परीक्षाएं जो पीईबी द्वारा कराई जाती हैं उस पर भी छात्रों का कोई विश्वास नहीं है। अभी कई सारी वैकेंसी के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं लेकिन व्यापम पर कोई भरोसा नहीं है, इसका निष्पक्ष जांच और दोषियों को कड़ी सज़ा मिली जाए।
आइए दोस्तों, अब जो है ये प्रदर्शन किए जा रहे हैं बेरोजगारी के खिलाफ, तो उसकी भी मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से झलक बता देता हूं, जो कि हर जिले में ये किया जा रहा है। तो मेरे पास जो है बड़वानी जिले से आप इसका थोड़ा आइडिया लगा लेंगे कि किस प्रकार से आंदोलन किया जा रहा है, तो देखें वो वीडियो।
नौजवानों की, इसलिए बड़वानी का नौजवान अकेला नहीं है। सुमेर भाई जो यहाँ पर आंदोलन संचालित कर रहे हैं बड़वानी के अंदर, वो अकेले नहीं है। हम पूरे भारत के नौजवान एक हैं जो बेरोजगार हैं, जो अपने अधिकारों को लेकर लड़ रहे हैं, जो सोए नहीं, अपने घरों में नहीं बैठे। ऐसे नौजवान भारत के अंदर एक हैं, सड़क पर हैं और वो अपने अधिकारों को लेकर लड़ रहे हैं। ये कल ने तय कर दिया था।
दो, आवाज दो, हम एक हैं। साथियों।
तो दोस्तों इस प्रकार से ये सभी जिलों में ये आंदोलन चल रहे हैं बेरोजगारी के खिलाफ। और दोस्तों साथ में ही AIDYO के जो दे रहे हैं वो है इंडियन नेशनल कांग्रेस और पारस सकलेचा जी, जिनका भी हाल ही में ट्वीट किया है इन्होंने बेरोजगारों के समर्थन में और वर्तमान सरकार की नीतियों के विरुद्ध में। तो दोस्तों देख सकते हैं आपके पारस सकलेचा जी कह रहे हैं कि गुरुओं के साथ न्याय करो श्रीमान, शिक्षकों का मत अपमान करो श्रीमान। इसी प्रकार से जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उन्होंने अभी हाल ही में कहा है कि सुन लो बीजेपी वालों, अब हिंदू नहीं देश का युवा खतरे में है, नफरत नहीं नौकरी दो। तो दोस्तों सभी पार्टियां भी इसके समर्थन में आ गई हैं। तो दोस्तों आगे क्या होता है ये तो समय आने पर ही पता चलेगा कि शिवराज सरकार किस प्रकार से अपनी नीतियों में परिवर्तन करती है और बेरोजगारों के हितों पर ध्यान देती है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को। धन्यवाद, जय हिंद।